सब्सक्राइब तो वाइब इंस्टिटूट और इंट्रोनेशनल एजुकेशन्स अबाउट कम्प्यूटर्स और टेक्निकल साथ हलो स्टूर्यंट वीडियो के पैटर्न के अनशार मुझे आपको वेब डिजाइनर के पांच बेसिक प्रिंसिपल्स के बाड़े में बताना है प्रिंसिपल्स को फॉलो करना कम्पल सरी है क्योंकि अगर आप प्रॉफेक्ट बरना चाहते हो तो प्रॉफेशनल्स के प्रिंसिपल्स को आपको फॉलो करना होगा सबसे पहला प्रिंसिपल एक वेब डिजाइनर को अपनी क्रियेटिविटी मेंटेन करने के लिए डेली अटलेस्ट 20 मिनट्स की ड्रोइंग करनी चाहिए अगर आप इतना करते हो तो आपके क्रियेटिविटी मेंटेन रहेंगी creativity का मतलब है आपके काम करने की ललक आपका काम कितना perfect होगा यह depend करता है आपके creativity पे तो creativity समय के अनुशार down भी होती है और बढ़ती भी है तो हमें कोशिश करना है कि हमारी creativity down नहीं होनी चाहिए तो यह down तब नहीं होंगी जब आप daily के pattern पे थोड़ा भूत creativity वाली काम को करेंगे अप daily तो website design नहीं किया जा सकता है लेकिन common way में drawing करके अपने creativity को balanced रखा जा सकता है इसलिए आप एक pattern पे पढ़ाई करें आप अभी शेले के जब तक आपकी life है अपनी creativity को maintain करने के लिए at least daily 20 minutes की drawing जरूर ले अप drawing भले ही आपको नहीं आती है पर भी आप pencil से कुछ भी draw कर सकते हैं चाहे वो बुड़ा बने या अच्छा लेकिन आपको practice mode में रहना होगा बुक से कोई pictures देख के ही आपको drawing करते रहना होगा या हो शकता है अपनी मर्जी से आप कुछ भी बनाते रहें बेटर होगा आप disney collections की book purchase करे या बच्चों की rams की book से उसमें जो cartoons वगड़ा है उसकी drawing आप करते रहें और इस पे dependent ना रहे कि अच्छा बन रहा है या बुड़ा बस आपको 20 minutes की pencil drawing maintain करनी है जब आप regular mode में रहेंगे तो automatic आपकी drawing समय के अनुशार improve होंगी और आप अच्छे हो जाएंगे अब drawing से सिर्फ creativity ही नहीं बढ़ती है जबी भी client अपने subject को लेकर आपके पास आएंगे website या software बनवाने के लिए आपके drawing practice के कारन आपको idea मिलेगा कि client के subject के अनुशार उस website क कि या उस software के design कैसी होनी चाहिए यह हमेशा confusion होती है कि जो subject है उसके अनुशार website का design, color, structure कैसा होना चाहिए तो यह तभी आप maintain कर सकते हो जब आप regular mode में अपने creativity को maintained रखोगे कभी कभी तो ऐसा होता है कि जब आप industry में interview देते हो तो आपको shakro colors का pattern दिखाय जाता है और आपको lively पूछा जाता है website का design दिखा कर कि इसमें कौन सा color कहां fill करेंगे जो इस website की designing quality अच्छी होंगी तो एक web designing company में इससे बड़ा और complicated questions कुछ भी नहीं होता है तो इस तरह के questions का जवाब आप तभी दे पाओगे जब आपकी creativity perfect रूप से maintained होगी दूसरा है physical creativity physical creativity का मतलब क्या है drawing भी creativity है और ये भी creativity है लेकिन drawing के creativity किसी को देख कर पता नहीं लगाया जा सकता है कि वो किस तरह की drawing खड़ सकता है लेकिन physical creativity का मतलब है कि जो client आपके पास visit करते हैं उनको आपके whole creativity के बारे में आपके जगह स्वी अनुमान होना चाहिए माल लेजे कि आपका web designing का office है और उस office में बैठके आप website वगरा design करते हो तो client जब आपके पास आएंगे तो वहां के महौल को देखकर उन्हें idea होना चाहिए कि हाँ मैं जिस जगह पे visit कर रहा हूँ ये एक web designer का lab है क्योंकि एक web designer का lab इतना highly decorated होता है जिससे client को idea हो जाता है कि इस web designer का creativity कितना advanced है आप हमेशा ध्यान डखे आपके creativity जितनी beautiful होंगी आप जिस जगह पे काम करेंगे वह जगह already काफी beautiful रूप से decorated होगा तो physical creativity का मतलब है आप जिस जगह पे काम करते हैं उस जगह को इस तरह से decorate करना होगा client के लिए जिससे कि client को office में visit करते ही ये idea हो जाए कि इस developer या designer की creativity कितनी strong है अब ये physical creativity को हमेशा maintain रखनी होती है अब माल लिजे कि आपने जो office को design किया है उस design को हमेशा आपको maintain करना होगा हो शकता है कि अगर उस room में कई सारे flowers रखे हैं तो उन flowers को हमेशा आप exchange करते रहे ताकि इस room की quality वगड़ा पे फर्थ पड़ता रहे हो शकता है उसमें drawings वगड़ा को change करते रहे तो ये physical creativity भी आपको maintain करना होगा आप भले ही daily maintain ना करे लेकिन at least one month में जरूर उसमें कुछ बदलाव करे और फिर उसके testing जरूर करे कि किस बदलाव से client पे कैसा फर्थ पड़ता है क्लाइंट आपके पास ज्यादा विजिट नहीं करते हैं तो आप अपने friend या employee को ही as a client के रुप में examine कर सकते हैं उनको आप बोल सकते हैं कि आप खुद आओ बर मन्त मेरे यहां और मेरा जो physical creativity है उसको आप देखकर थोड़ा सा guide करो कि मैंने जो बदलाव किया था पिछले मन्त उस मन्त के pattern पे क्या इस मन्त का बदलाव शही है या उसे थोड़ा week है अगर आप student है तो इसका मतलब आपके पास office नहीं होगा आप घर पे ही practice करते होंगे तो आप जिस room में practice करते होंगे हो शकता है room decorate करना थोड़ा मुश्किल हो लेकिन आप जिस place पे जिस table पे काम करते होंगे उस table पे at least कुछ ऐसा जरूर रखे जिससे आपके creativity के बारे में लोगों को अंताजा हो देखकर लोगों को feel होना चाहिए कि आपकी सोच कितनी अच्छी है औके और आप अपने creativity की testing करने के लिए आप अपने brother, sister इन सब लोगों से बात कर सकते हैं पूश शकते हैं कि मेरा choice कैसा है, मेरा taste कैसा है ये सब चीज पर गौर करना काफी important है क्योंकि अगर बड़ा web designer बनना है तो सबसे पहले अपनी सोच अच्छी करनी होंगी जितनी strong आपकी सोच होंगी, client का impression और client का attachment उतना जादा आपके साथ होगा और जितना लंबी समय तक client के साथ attachment होगा, उतना जादा success आपको मिलेंगी ओके, dear student, time की थोड़ी problem है, इसलिए अगले पार्ट में जो तीन important principles है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा मैं आपको recommend करूंगा कि description में एक software engineering का link मिलेगा at least आप उस पर click करके देखे, कि हम जो online software engineering का course प्रोवाइट करते हैं, उसमें आपको किस तरह की education प्रोवाइट की जाती है ओके, so video perfections लगा हो, तो video को like जरूर करे, अपने friends में share करना ना भूले कोई problems या queries है, तो whatsapp पे join करे, या comment box में write करे so currently मेरे teaching experience को promote करे, मेरे channels को subscribe करना ना भूले और subscribe करने के बाद bell button पे click करे so stay tuned to our channel guys, thanks for watching our video, have a great day subscribe to web institute and get the international educations about computers and technicals